नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके channel education for better tomorrow में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं UP CHO की जो 4000 VACANCY आई थी 2022 में, उसका डॉक्यूमेंट VERIFICATION के रिगार्डिंग अभी अभी एक अपडेट निकल के सामने आई है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे और डॉक्यूमेंट VERIFICATION में क्या होगी पूरी PROCESS और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं और पूरी प्रक्रिया हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और ये मेल के थ्रू जानकारी आई है और जिनको भी मेल नहीं मिला है उनको परेशान नहीं होना है, उनको भी मेल आ जाएगा। और ये हम किस आधार पे बताएंगे कि मेल आ जाएगा वो भी हम आपको बताएंगे प्रीवियस एनालिसिस जो हमारा है उसके आधार पे। तो जैसा कि कुछ कैंडिडेट्स को अभी-अभी मेल आया है उसके आधार पे ये वीडियो बना रहे हैं। तो चैनल पे जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और जो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके, बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। एक मेल आया है जिन्होंने अप्लाई किया था उनको document verification for the position of CHO recruitment on 26 February 2022। तो 26 फरवरी 2022 से डॉक्यूमेंट VERIFICATION PROCESS start हो रहा है। इनका जो जिनको अभी ये मेल आया है उनका 26 फरवरी को है, किसी का 27 को होगा, 28 को होगा एंड सो ऑन। 3-4 दिन 5 दिन का ये PROCESS होगा अगर 4000 कैंडिडेट्स होंगे तो, because document verification takes some time. एक एक कैंडिडेट में उनको 20 मिनट से आधा घंटा का PROCESS लगता है एक एक डॉक्यूमेंट चेक करना एंड स्कैन करके अपलोड करना। इसमें तो एक दिन में 4000 का PROCESS करना इतना इजी नहीं है, तो ये एक दिन का PROCESS नहीं है। तो 26 के लिए आज मेल आया है, 26 के लिए किसी को मेल आ सकता है लेट नाइट तक, बट अब जिनका मेल आएगा मोस्ट प्रोबेबली आफ्टर 26 के लिए मेल आएगा, तो परेशान नहीं होना है। लास्ट ईयर का जो हमारा स्टडी है इससे रिलेटेड कुछ कैंडिडेट्स को एक दिन पहले मेल आता है, फिर किसी को नेक्स्ट डे आता है, किसी को उसके नेक्स्ट डे आता है, लाइक that. और लास्ट ईयर भी दो बार इस तरीके का डॉक्यूमेंट VERIFICATION हुआ है, क्योंकि CHO की VACANCY दो बार आई थी, direct recruitment on the basis of merit. तो उसके पैटर्न के हिसाब से हम ये प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि इसी तरीके से आपका होगा 26, 27 एंड सो ऑन करके नेक्स्ट डेज पे। तो जिनको मेल नहीं आया, जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है, वो परेशान नहीं होंगे, उनको भी मेल आ जाएगा। चलिए आप देखते हैं आगे की इसकी PROCESS क्या है। To all the CHO candidates, all the shortlisted candidates have to report at Kamla Center of George Medical University Lucknow for document verification for the position of CHO recruitment on the following dates. तो जो भी कैंडिडेट्स है CHO के लिए जो शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं on the basis of marks, और ये मार्क्स के बेसिस पे जो अभी तक का प्रिडिक्शन है 60% एंड एबव स्कोर जिनके हैं उनके बीएससी और पोस्ट बीएससी के एग्रीगेट मिला करके उन कैंडिडेट्स को ये मेल आ रहा है या फिर आएगा नेक्स्ट डेज में। और इनको केजीएमयू लखनऊ में जो है किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी, वहाँ पे कमला सेंटर में उनको रिपोर्ट करना है। 26 फरवरी 2022 सुबह 9 बजे आपको रिपोर्ट करना है और उसके साथ एक आपको डॉक्यूमेंट मेल में आया है जिस डॉक्यूमेंट का आपको प्रिंट कराना है और बाकी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाने हैं। इस तरीके से आपको एक डॉक्यूमेंट आया होगा जिसको डाउनलोड करके और अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स एंड उसके जीरोक्स जिसको आप सेल्फ अटेस्टेड करेंगे उन original as well as photocopies को आपको लेकर के जाना है। जो भी डॉक्यूमेंट आपने प्रोसेस करने के टाइम में अपलोड किया था वेबसाइट पे। अब उस पीडीएफ में क्या है उसको देखते हैं। पीडीएफ क्या है? State programme management unit national health mission Uttar Pradesh for document verification. तो यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर लिखना है या आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो सबमिट किया होगा वहाँ से होगा। नेम, और ये जो आप फिल करेंगे इसको कैपिटल लेटर में फिल करेंगे। फिर phone number, Aadhaar number, email ID, date of birth और age as on dash March 2022। तो ये आप खाली छोड़ देंगे, ये वहाँ पे उनसे पूछ करके आप लिखेंगे। डेट ऑफ बर्थ आपको ईयर, मंथ एंड एज इस फॉर्म में लिखना है जैसे इस कॉलम में दिया गया है। उसके बाद marks obtained in final year theory out of, फिर उसका percentage of final year theory, marks obtained in final year practical out of, कितने में से आपको कितना आया था थ्योरी और प्रैक्टिकल में, और फिर परसेंटेज में भी उसको लिखना है। फिर उसके बाद ये फाइनल ईयर का है, उसके बाद आपको overall marks in the final year out of and उसके बाद उसका overall percentage of final year ये आपको लिखना है। साइन विथ डेट, तो यहाँ पे आपको डेट के साथ साइन करना है।
Please carry all original documents for verification, photocopy of the documents, certificates to be attested, attached, all shall be self attested. सारे डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्टेड करने। इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होंगे और जिस तरीके से यहाँ पे लिस्ट है ठीक इसी तरीके से आप डॉक्यूमेंट को अरेंज करके ले जाइएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में आपको इजी रहेगा, वहाँ पे परेशान नहीं होना होगा। अपने फोटो कॉपीज को भी इसी पैटर्न में सेट करिएगा, एज वेल एज ओरिजिनल को भी इसी पैटर्न में। सबसे ऊपर आप रखेंगे डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट के लिए टेंथ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट फॉर एज प्रूफ, फिर final year marksheet of BSc nursing, post BSc nursing का। उसके बाद आप उसके नीचे अटैच कर सकते हैं अपने सारे मार्कशीट। उसके बाद आपको करना है certificate from the principal BSc nursing, post BSc nursing with integrated CCHN course. तो यहाँ पे आपको अपना सीसीएचएन कोर्स का सर्टिफिकेट रखना है। उसके नीचे आपको रखना है UP registration of nurses and midwifery council, उसका सर्टिफिकेट या फिर रजिस्ट्रेशन स्लिप। अगर आपके पास सर्टिफिकेट अभी जनरेट नहीं होके मिला है तो आप उसका स्लिप भी रख सकते हैं that you have already applied for UP nursing council registration. Category certificate, तो जनरल के लिए कैटेगरी सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं होगी। जो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होंगे, ओबीसी, एससी, एसटी, उनके लिए कैटेगरी सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी। आधार कार्ड की कॉपी, ये जो मैं बता रहा हूँ लिस्ट, ये उसके नीचे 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 करके इस फॉर्म में आपको अरेंज करना है, ओरिजिनल को भी और फोटोकॉपीज को भी, और सारे फोटोकॉपीज को सेल्फ अटेस्टेड करना है। यहाँ पे करके जाओ या फिर वहाँ पे भी वो आपको सेम इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड करेंगे जहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस होगा। उसके बाद आपको आधार कार्ड की कॉपी, एप्लीकेशन फॉर्म का जो है उसका भी प्रिंट आउट चाहिए। यहाँ पे नेम ऑफ द यूनिवर्सिटी यहाँ लिखना है। उसके बाद copy of notification issued by university for integration of CCHN course, तो आपके कॉलेज से जो लेटर है, जिस लेटर के आधार पे, जिस नोटिफिकेशन के आधार पे आपका कॉलेज सीसीएचएन के लिए रजिस्टर्ड है एनएचएम में, वो सर्टिफ-, सर्टिफिकेट कॉलेज से आपको मिल जाएगा। उसको भी लेकर के जाना है, उसकी फोटोकॉपी। अब ये कहेंगे कि ये ओरिजिनल में कहाँ से मिलेगा, तो बेटा ओरिजिनल नहीं चाहिए या फोटोकॉपी चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको अपने डीन से अटेस्टेड करा के ले जा सकते हैं, या फिर आप उसको एज it is भी ले जा सकते हैं। उसके लिए इतना इशू नहीं है बिकॉज वो सर्टिफिकेट ऑलरेडी उनके पास वहाँ पे होगा। आपको एक कॉपी ले जानी है सपोर्ट के लिए।
कॉपी ऑफ नोटिफिकेशन के बाद आपको नेम ऑफ द कॉलेज और इंस्टीट्यूट, हाँ, copy of the notification institute by college institute for C C H N, तो ये कॉलेज का नोटिफिकेशन या फिर यूनिवर्सिटी और का नोटिफिकेशन जो इशू हुआ है आपके सी सी एच एन कोर्स के लिए, वो आपको लेकर के जाना है। तो इस तरीके से आपको डॉक्यूमेंट अरेंज करने हैं और किसी भी तरीके का स्ट्रेस नहीं लेना है, स्मूथली जाना है, ये सारा प्रोसेस करके जाना है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप इसको दो कॉपी में प्रिंट करके ले जाएं और इसको ब्लैंक ले जाएं। वहाँ पे they will give you the time, वहाँ पे आपको फिल करने के लिए टाइम देंगे, इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा प्रॉपरली, फिर आप वहीं पे बैठ के फिल आउट करना, that's no problem. And all the best सभी को, गुड लक। और जिनको मेल नहीं आया है वो परेशान नहीं होंगे, उनको भी मेल आज लेट नाइट तक या फिर अर्ली मॉर्निंग कल तक मेल आ जाएगा। ऐसा लास्ट टाइम भी हुआ था, तो इतना कोई इशू नहीं है, आपको भी मेल आएगा जिस तरीके से अभी बाकी कैंडिडेट्स को आया है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।